एक जंगल की कहानी सुनाती हूँ, जहां एक मोर रहा करता था। एक मोर्णी थी जो उसे बहुत पसंद थी। एक दिन हिम्मत करके मोर्णी के पास शादी का प्रपोजर लेकर पहुँच गया मोर्णी। जाकर मोर्णी से कहा कि कैसा रहा अगर तुम्होर हम विवाह कर ले। मोर्णी ने कहा लेकर उससे पहले तुम्हें मेरे कुछ सवाल होके जवाब देने होगे। बिलकुल पूछो, उससे पूछा क्या तुम्हारे कोई दोस्त है? कौन कौन है तुम्हारे दोस्त? मोड ने इधर उधर देखा और का कि नहीं, मेरे कोई दोस्त नहीं है. मुझे नहीं लगता कि मेरे जीवन में दोस्तों के लिए कोई जगा है, मैं तो अपना पूरा समय दोस्त बनाएगा. उसने एक शेर के साथ दोस्ती करी, एक कच्छुए के साथ दोस्ती करी और एक टिटहरी. टिटहरी वो जो शेर को उसके शिकार के बारे में बताती है, शेर को बुलाती है. इन तीनों से उसने दोस्ती कर ली और उसके बाद फिर से मोरनी के पास शादी क प्रपोजल लेकर मौचा अब जब उसने मोर्णी को बताया कि अब मेरे तीन दोस्त हैं तो मोर्णी तुरंत शादी कर निकले तयार होगे दोनोंने शादी की खुशी-खुशी अपना जीवन जी रहते एक पेड़ के उपर घोसला बना कर रहने लगे और दोनोंने अंडे भी दिये इतने में एक दिन जंगल में शिकारी आए शिकारी अपने लिए शिकार ढूंड रहे थे जब उन्हें शिकार नहीं मिला ठक हार कर उसी पेड की छाओं में वो शिकारी बैट गए और उनके मन में विचार आने लगा वो आपस में बाते करने लगे कि अब शिकार तो मिला नहीं है, लेकिन इस पेड़ पर बहुत सारे चीडिया, मोर वगरा वगरा हैं, तो क्यों ना उनके अंडे और बच्चों से ही अपना पेड भरा जाए? ये बातें सुनकर मोर और मोरनी बहुत घबरा गए. फिर क्या था? मोर तुरंत वहां से भागा अ कच्छुआ अंधर पानी में चला गया, जिसकी वज़ा से वो शिकारी भी पानी में जाकर दल-डल में भजगया, और कुझी देर में वहां पर शेर आ गया, और शेर ने उन शिकारियों का ही शिकार कर लिया, और मोर मोरनी अपने बच्चों को और अंडों को बचा पाया. उस दिन मोर्ने मोर्नी से कहा, कि आज मुझे समझ में आया, कि तुमने शादी के पहले ये सवाल क्यों किया था? जीवन में दोस्तों का होना, सही दोस्तों का होना, कितना जरूरी होता है? अक्चली हमें एक समाज में रहते हैं, सब कुछ हम अकेले, खुद बाखुद नहीं कर सकते, हमें दूसरों की जरूरत होती है, उनके साथ की आबशक्ता होती है, इसलिए समाजिक होने के नाते, मित्रता जीवन में बहुत इंपोर्टेंट होती है, आपके आसपास जो लोग ह कब कहा कैसे, आपका साथ दे जाएं, आपको संकर से निकाल के ले जाएं, तो हर किसी से अच्छा व्यवहार रखिए, खुद को मिलनसार बनाईए, अपने दोस्तों का दाइरा और संक्या बढ़ाईए, अगर आपको भी ऐसा लगता है ना, कि आपके जीवन में दोस्तों क की जगा नहीं है, तो एक बार दूद के गिलास के बारे में सोचिए, जब वो पूरा भरा हुआ होता है, तो उसमें और दूद नहीं डाला जा सकता, लेकिन शक्कर डाली जा सकती है, शक्कर जो उसमें घुलकर उस दूद के स्वात को और बढ़ा देती है, बस ऐसे ही होते अच्छे दोस्त जो आपके जीवन में खुल जाएंगे और उसकी मिठास को बढ़ाएंगे तो अपने जीवन में दोस्तों का स्वागत कीजिए